एक ऐसा बाबा जिसके लाखों अंदभक्तों जो हमेशा हजारों समर्थकों से घिरा रहता हो उस पर योन उत्पिरन जैसे गंभीर आरोप हो इतना सब होते हुए भी उन अंदभक्तों के बीच से ग्रफ्तार करना ये अपने आप में एक बड़ा चैलिज था लेकिन पुक्ता सबूत और मजबूत रणीरती के चलते राजिस्थान की जोधपुर पुलिस ने योन उत्पिरन के आरोपों में आसाराम को 31 अगस्ट 2013 को मद्यप्रदेश के इंदोर से ग्रफ्तार कर लिया था उस समय पुलिस की ये बड़ी उपलब्दी माने गई थी चार दिन तक पुलिस रिमांड में रखने के बाद आसाराम को जोधपुर सेंटरल जेल में बंद कर दिया गया था और इस काम को अंजाम तक पहुचाने वाले थे जोधपुर के ततकालीन DSP आजयपाल लामबा दरसल आजयापाल लामबा ही वो पुलिस अधिकारी हैं जिन्होंने बेहत सावधानी बरत्ते हुए योन उत्पृणन के आरोपी आसाराम को जेल की सलाखों के पीछे धकेल दिया था लामबा कहते हैं जिस तरह का आसाराम का उस समय कर्द था देश भर में उसके लाखों अंधभक थे उस स्थिती में दूसरे प्रदेश में जाकर उसे ग्रफतार करना राजिस्थान पुलिस के लिए बेहत चुनोती पूर्ण कारिये था लेकिन इस केस का सबसे मजबूत पहलु था नाबालिक प्रीडिता का बयान प्रीडिता के बयान को साबिक करने वाले सभी तथियों और सबूतों को सार्थक्ता के साथ जुटाया गया बाद में उसे विदिवत रूप से कानूनी दायरे में पिरोया गया यही आसाराम की ग्रफतारी के आधार और पुलिस की सबसे बड़ी सफलता थी उनी के आधार पर पुलिस आसाराम को जेल के पीछे धकेल पाई कहते हैं कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं और ये कहावत आसाराम के केस पर बिलकुल सटिक बैरती है क्योंकि राजनीतिक सरनक्षन और लाखों भक्तों के होने के बावजूद अब दोशी आसाराम अपनी पूरी जिंदिगी जेल में बिताएगा